पूर्विधायक से स्यांदेव पाश्वान जी और भारी संख्या में नागरिक्ता कानून की समर्थम में पस्तित गया और आस्पास छेत्र से जड़ेवे सभी पस्तित भाईयो भेनों इस स्रिष्टे के पालक भगवान विष्णों की इस पावन नगरी को मैं कोटि कोटि नमन करता हूँ भगवान बुद्ध पूर्वे उत्तर बदेश में कपिल वस्कु से ही ग्यान प्राप्त करने के लिए गयाने परहारे थे और यहां पर जो ग्यान उन्हें प्राप्त हुआ व अभिष्व मानोता के एक कल्यान का मात्यम बना महत्मा बुद्ध की ग्यान किस धर्ती को मैं कोटि कोटि नमन करता हूँ और मेरे लिए तो गया वेशिवे अत्यंत भावनात्मक रोप से जड़ावा एक ऐसा प्रमुक्तीर थस्तन है हर सनातन हिंद्धो धर्मावलंबी दुनिया का हर वाव दनियाई जहां इस धर्ती के प्रति अत्यंत संधा का भाव रखता है वहीं साथी साथ हर योगी हर सन्यासी यहां की कनकर में ब्याथ आध्यात्मिक्ता के उभावों से सदे अपने आपके उप्रोथ पाता है मेरे दादा गुरू के दादा गुरू योगीराज बाबा कंभीर नाजी ने यहीं की कपलधारा मैं साधना करके सिद्धी प्राप्त की थी यहां दौहरी गुरूप से विरकन में ग्याव्त अध्यात्मिकता की एक अंतहर गर्म का लगा इस पवित्र भूमी से होने के नाते में आप सब का नागरिक्ता कानून के समर्धन में उपस्तित आप सभी भायो बेहनों का में हिर्ड़े से विलंदन करता हूं आप सब की प्रती में मकर संक्राम्ती की सुबकामनाई भी आप सब को देता हूँ भायो बेनो ये नागरिक्ता कानून बहुत स्पस्ट है और जो यहां पर मन्य सुसील मोधी जी ने अपने उद्गोधन में पहली कहा है डॉक्टर संजय जैस्वाल जी ने भी अपने उद्गोधन में इसको स्पस्ट कर दिया है कि ये कानून नागरिक्ता देने का कानून है नागरिक्ता लेने का नहीं जब हमें माधित्ता देनी है तो फिर इसमें भैभится होने की आउसिक्ता किसी को भी नहीं होने चाहिए थे दूसरा कि यहाँ कानौन किसी जाती किसी मात किसी मज़ब किसी छेत्र किसी भासा का विरूधी भी नहीं है जिस कानून को संसोधित स्वरूप में लाने के लिए प्रधान मंत्री मोधी जी का और ग्रह मंत्री अमित्साजी का विनंदन होना चाहिए था लेकिन विपक्स के कुटिलता और विपक्स के द्वारा फैलाए गए भ्रम के कारान आज कुछ मुठी भर लोगों के द्वारा धर्ना प्रधर्संग और आजजनी करने की जो कुछ सी तेस्टाएं हो रही हैं समाज को उसके पती जापरूप होना होगा क्योंकि ये तार बहुत दूर जुड़े वे हैं कोई दूर से निसाना साथ करके भारत जब एक भारत स्रेश्ट भारत बनने की और जाकर के दुनिया को नित्रतों देने की स्थिति में आया है तो भारत की संब्रिदी और भारत की प्रगति उन लोगों को अच्छी नहीं लगती और इसलिए गुम्रा करके जूट बोल करके असत्य वासन करके दो आवाज उबरी थी एक आवाज थी बावा साथ दॉक्तर भीम्रा अंबेद कर जिकी और दूसरी आवाज थी जोगेंद करनात मंडल जी कि एक दो आवाज थी भायोवेदों हम सब इस बात को जानते हैं पावा साथ भीम्राम बेकर लिलांत भ्रामक तक्चों को प्रस्तुत करके में लोग समाच को फृदेश को गुम्रा करने का प्रियास कर रहे हैं बामपंथ का सितांत भी रहा है एक जूट को सौबार बोलो तो वस्त हो जाएगा लेकिन जूट तो जूट होता है जूट करी सच नहीं हो सकता लेकिन एक वास्तुविक्ता को जुटलाने का प्रियास आज तमान दमों के दोरा क्या जाना है और ये दाहित तो बनता है भर की जंता पार्टी और देश के जिम्यदार लो की अंदर गुम्राथ करनी कि कुछ सीच्ष्टाएं कर रही हो वे तांकते यह भारत की प्रगवि से स्वंतुष्ट नहीं जिने भारत एक भारत अच्छा नहीं लगता अच्छा नहीं लगता वे लोग्क्तियाने वस्तिविक्ता जनता के और बीच में लखना इस हम सब का दाहित्व है और इस , निर्वहन करने करने के लिए ही आज ये मंज आप सब के सामने यहां पर पस्तितवा है कि आप में से एक एक कारव करता एक एक नाघरिक प्रदान मंत्री मोधी जी का और ग्रै मुंत्री अमित्साजी का प्रतिरी बन करके जब समाज की बीच में जाएगा ये भ्रभ अपने आप दूर हो जाएगा भायो बेनो जब हम लोग इस नाग्रिक्ता कानून की तो हमें जाएंगे ऐसा नहीं के नाग्रिक्ता कानून पहली बार बनाओ याद करिए 1947 में देश का दुर्भाद के को विभाजन इसके लिए कोई जम्मेदार है तो कॉंग्रेस जम्मेदार है कॉंग्रेस की सकता प्रातिकी अधिलिक्सा देश के विभाजन का कारण बना था और विभाजन के बाद लगातार मां उठ रही थी कि देश का विभाजन नहीं होना चाहिए 1946 में जब देश के अंदर इस समन में जनादेश की दाज सामने आई थी तो इस देश के अखंड भारत के लगभग सो फीस्ती हिंदों ने कहा था सिटों ने बौतों ने जैनियों ने इन सब ने भारत विभाजन का दिरोद किया था कि भारत का विभाजन नहीं होना चाहिए लेकिन देश का दुर्भाग के पुन विभाजन 1947 में हुआ भारत के अंदर 1947 से लेकर के और आस तक मुस्लिम आवादी कई गुना बढ़ी साथ से आठ गुना आवादी बढ़ी है किसी को आपती नहीं अगर भारत के अंदर रहकर के भारत के नगरी के रूप में भारत के विकास में सेभागी बनना चाहते हैं सबका स्वागत है उनकी आवादी बढ़ी इसलिए क्योंकि उन्हें भारत के अंदर विसे इस अविकार दे गए हर प्रकार की सुभ्धाएं दी गई आगे बढ़ाने का हर संभो प्रियास हुआ लेकिन पाकिस्तान के अंदर क्या हुआ 23 प्रषत आवादी हिंदों के थे 1947 में और आज पाकिस्तान के अंदर हिंदों की आवादी एक प्रषत रह गई है कहां चले गए या तो मार दिये गए या भगा दिये गए या धर्मांतिर्ट कर दिये गए ये पाकिस्तान की बस्तविक्ता है और यह सिल्सना 1947 से प्रारब्द हुआ लगातार चलता रहा 1950 में जब पाकिस्तान के अंदर अल्पसंख्यकों का कतल याम और उनका धर्मांतर नहीं रुका तो नेरू लियाकत समझोता भी होता है दोनों देशों के प्रवानमंत्री आपस में बैठ करके समझोता भी करते हैं और समझोता करने के बाद इस बारे में समझोता होता है कि दौनों देश अपने अपने देशों के अंदर उन्पसंच्यक S нужard की रक्सा करेंगे बारत ने समझोते का पालन किया लेकिन पाकिस्तान ने समझोते का पालन नहीं किया 1955 में नेरू जी जब देश के पुनार मंत्री थे भायो बेनो तब 1955 में भारत ने अपना नागित्ता कानून बनाया था और इस नागित्ता कानून समय समय पर संसोधन भी हुआ और इस अंतिम संसोधन के लिए एक समय सीना दी गई कि 31 दिसंबर 2014 के पहले पाकिस्तान अफगानिस्तान और बांगरा देश से जो भी हिंदू सिक्व बाब जैन पार्सी इसाई पीडित और प्रतारित थे जिन्नोंने भारत के विभाजन का विरोज किया लेकिन वे वहां से वापस आ नहीं पाए अगर वे लोग भारत के अंदर आये हैं और निश्रित सुर्टों के आधार पर आये हैं उनका वहां पर प्रतार्णा हुआ है उन्हें अप्तानित किया गया है उनकी संपत्यान मूटी गई है वहन बेटर विज्जत के साथ खिलवाड हुआ है उन्हें भारत के अंदर नाकरिक्ता दी जाएगी ये कार प्रहान मंत हर एक मोर्चे पर भारत को बिखल करना चाते थे आपने देखा होगा सदियों से मुस्लिम महिलाओं का अप्तान होता था तीन तलाक के नामबर मोधी जी ने तीन तलाक को हमेशा गले तलाक करवा दिया समाथ करवा दिया तलाक की पुपर्था समाथ लोगों को वुरा लग रहा है कि मुस्लिम महिलाओं को कैसे न्याई मिल गिया क्योंकि ये मुस्लिम महिलाओं को न्याई मिलने का मत्ताब अब फद्मों की दुकान बंद होना है और इसलिए जो लोग फद्मों के बंपर देश कब देश की विवस्ता सम्धान से न चले बर्कि फद्मों से चले उनको सबसे पहली अरचन तो उनके लिए थी कि तीन तलाक की पुपर्था को रोग क्यों रगा दी गई क्यों कानून बना दिया गया दूसरा उन्निस सो बावन में कॉंग्रेस की एक कुट्रिता ने देश के समिधान में धारा तिन सो सब्तर सब्द जोड़ दिया पर तीन सो सब्तर भाबासाइब्रा उंबेटकर ने तभी कहा झा इए तीन सो सब्तर देश एंदर अलगाय वगागाद और आतंग बा शायाद का बनेगा वावसाइब्रा अममेद्र की बाद समस्त भी कोई स्थकार रिम्मत नहीं करता और हम अभिनंदन करेंगी प्रभान मंत्री मोधी जी का और भेह मंत्रे विच्छा जी का जुना ने कस्मीर से धारा 370 को समात्त कर दिया हमेशा के लिए समात्त कर दिया धारा 370 गई काम से अब तो पाकिस्तान को इस बात के लाले पड़ गए है कि पाक अधिक्रत कस्मीर कब भारत के अंदर चला जाएगा और कब फिर से पाकिस्तान का फिर से विभाजन हो जाएगा अब वो इस पाक की चिंता करता है आपने देखा होगा नित्रुत्व जैसे होता है वेसे ही देश भी होता है याद करिए जब याद करिए जब मुंबई पर पाक प्रस्त आतंगब लगाजीव ने हमला किया था तब कॉंग्रेस ने त्रत्वकी सरकार थी देश के अंतर से मांग हो रहे ते कि पाकिस्तान के पास अधिम पॉम्म है एक पंसक्जण के पाकिस्तान के उन्निस में उस समय ज़द जमू कस्मील के अंदर एक आतं की घटना घटितु ही तो भारत के جवान पाकिस्तान के अंदर जा करके पाकिस्तान के सभी आतं की अड़ाईचों को समात प्रकर के वापस आ गए और पाकिस्तान की भासा ही बदल गई आपने इमरान खान के बयान को बढ़ाओगा तो इमरान खान का चिला रहा था इमरान खान तब चिला रहा था कि भारत हमला कर देगा हम पर ये है ताकत देश की ये भारत की ताकत है इस ताकत का इसास मुदी जी ने देश को भी और दुनिया को कराया है और दुनिया को कि स्रूत में अभी हादी में आपने देखा होगा अमेरिका और इरान के पीछ में तनौच अला है खोग तनौच अला है इरान का स्रूच कमांडर अमेरिका ने मार गिलाया और जब दोनों देशों के बीच में वारता कैसे हो सांती की पहर्ण प्रारणब हुई तो लोगों ने कहा कि अगर भारत मद्यस्ता करेगा तो तब ही ये संब़ हो पाएगा इस रे कौंदेरा भारत को भारत की ताकत का इसास कोई करा रहा है तो भारत के सुस्षी प्रणान मंत्री से नरेंदर मोदी जी करा रहे है और जिन लोगों को भारत की इस ताकत से अबरती भी ताकत भारत अच्छी नहीं लगती वे लोग तुस परचार कर रहे हैं भारत के खिलाब फडेंदर कर रहे हैं भारत के खिलाब उनको लगता है कैसे आखिर कैसे एक एक करके 3 तलाद समाथ होता है 12-370 समाथ होती है और 500 वरसों से अव्योध्या में भग् token Rाम के मंदिर अव्योध्या में भग्मार राम के मंदिर के दिर्मार का मार्द कैसे प्रस्ष्त हो गया याद करिये कॉंग् runners ने सुप्रीम कोट में का एप्लिकेशन लगाई थी और एप्लिकेशन इस बात को लगाई थी कि राम जनर भूमी का फैसला नहीं होना चाहिए लेकिन हो गया फैसला और मैं तबाई देता हूं आप सबको हयोत्यामे भकवार नाम का भब्य मंदिर के निर्मान का मांग भी प्रसस्त हो गया है ये है न्यू इंडिया और भाईयो बेनो इस न्यू इंडिया से जिसने अपनी लोग पंत्र की ताकत को न्याई पालिका की ताकत को और भारत की ताकत को दुनिया की सामने प्रस्तुत क्या लोग कहते थे राम मंदिर का फैसला अगर आ जाएगा तो कतल याम होगा हमने का आएगा और उस फैसले को लागू कराएंगे और आज मैं आपको अवंतित करने के लिए आया हूं मकर संकान्ती का परवारा है और भग्वान राम के भव्व मंदिर के मिर्मान का मार्ग पसस्त होने जा रहा है प्रहान अंतरी मोदीजी को अभिनेंदन वेजे यह नोने जो कहा था कि देश की आकांसाओं की पूर्ति का कारे हमारे दूसरे कारेकाल में होगा एक एक करके सभी कनम उठाई जा रहे हैं और यह नाग्रिक्ता कामून भी भारत की उस परंप्रा का हिस्सा है कि सरण में आएवधे की रक्सा करेंगे गुस्पैटियों को निकाल भार करेंगे लेकिन समवार्तियों की रक्सा करेंगे उन्हें भारत की नाग्रिक्ता देंगे और यही तो भारत सरकार कर रही है भायो बेनों जो लोग तुम्रा करने का प्रियास कर रहे हैं मैं सभी से कहूंगा पहले कहा गया कि एक कानून किसी जाती किसी बात किसी मज़द के खिलाब नहीं है आप बताइए न इस देश के अंदर सरकारे 1947 से चलिया रही है मैं देख रहा था कांग्रेस और RJD के कुछ पोश्टन लगे वे थे उसमें लिखा था कि सम्विधान के खिलाब नागरिता का कानून यानि सम्विधान की दोहाई हुए हमें देंगे जिस कांग्रेस ने देश के अंदर इमरगंसी लागू की थी जिसमें देश के अंदर सम्विधान का गला घोटने का कारे किया था वो कांग्रे साथ समिधान की दोहाई दे करके देश के अंदर बने एक अच्छे माहोल को देश के अंदर बने वे एक अच्छे कानून को किस तरीके से नकारने का कारे कर रही है ये कानून को और देश के समिधान को नकारने का मतलब बाबा साथ भीमरों अम्बेटकर का अपमान देश के समिधान का अपमान करने का मतलब डॉक्तर नाजेंदर परसाद जी जैसे विदोधियों का अपमान और कॉंगरी से कारे लगातार कर रही है उसके सयोगी लगातार ये कारे कर रहे है लगातार एक साजीस के तहर दुस्परचार कर रहे हैं लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं भाईो बेनो मोदी जी ने पाँ अपने पिछले कारे काल के दोरान आपने मोदी जी का कारे काल देखा पिछला पांस साल का उन्होंने मकान दिया प्रणानमंत्री आवास योजिना में क्या किसी की जाती किसी का मत और मजब पूछा उन्होंने रसोई गैस के कनेक्शन उचला योजिना में दिये किसी की जाती और किसी का मजब पूछा उन्होंने प्रणानमंत्री किसान सम्वान निभी किया क्या किसी की जाती किसी का मज़ब पूछा सौभा के युष्णा में भितुत के कनेक्शन दिलवाए क्या किसी की जाती और मज़ब पूछा आयुस्मान भारत में पाँच लाख रुपे हर गरीब को प्रतिवर्स स्वास्त की सुटा देने की दुवस्ता की क्या किसी की जाती और मजब पूछा जब सासन की योजनाओं में किसी की जाती किसी का छेदर किसी का भासा किसी का अग्माद किसी का मजब नहीं पूछा बनकि हर गरीब को गाओं को, किसान को, नाज़वान को, मेलाओं को इन सब को योजनाओ को आप जब परावर दिया तो फिर मोदी जी पर आरोग किस प्रकार का लग रहा है ये कौन लोग है जो लोग देश के वातावरन को खराब करने का प्रियास कर रहे है और दूसरी तरफ भाईो बेनो मैं अब सबसे कहना चाहता हूँ मैंने देखा देखे जो लोग गनप्थ हैं भी पैदा कर रहे है मैंने मौरसी अर्मिंद की एक बात सुनी थी उन्होंने एक बात कही थी मौरसी अर्मिंद देश के महान सुतंतरता संगाम से इनालिवी थी बहुत बड़े क्रांटिकारी थी और महर्जी अर्विंद ने एक बात कहीं थी और उबात उन्होंने इस रूप में कहीं थी कि देश के अंदर भाईो बेलो उन्होंने एक बात कहीं थी और उबात कहीं थी कि इस युक का सबसे बड़ा पूने है देश के हित्मे कारे करना और मुझे लगता है कि देश के खिलाब गबदारी करने वारे लोग किस परकार के पाप के भागिदार मनते हैं यह आपने देखा होगा अनेक औसरों पर यह उद्धरना हम सब के सामने देखने को और सुनने को मिलते हैं मैं केवल एक उधारण आपके सामने दूंगा भाईो बेनो एक उधारण आपके सामने प्रयापत होगा इसको समझने के लिए जब देश जब आजादी की लड़ाई लड़ा था तो भाईो बेनो आजादी की लड़ाई के दोरान इस देश के अंदर देश के बंक्चितों देश के गरीब और देश के दलितों की आवाज पन करके दो आवाज उवरी थी एक आवाज थी बावा साथ तक्टर भीमरा उंबेटर जीकिल और दूसरी आवाज थी सिजोगेंदरनाथ मंदल जीकिल ये दो आवाज थी भाईो बेनो हम सब इस बात को जानते हैं पावासाब भीम राम बेकर निरांतर भारत की आजादी की लड़ाई को आगे बढ़ाने के साथ बंचितों गरीबों दलितों की आवाज बनकर गयोगरे थी लेकिन कांग्रेस उनका पान करती थी 1946 में नेशनल एसेंबली के चुना में बावासाब भीम राम बेकर को भूबई सिनों ने हर्माने की का खड़ेंगर भी किया था और तब बावासाब भीम राम बेकर के लिए कॉलकत्ता में किसी ने अगर अपने सीठ छोड़ी थी तो नाम था सी जोगेंदर नाथ मंडल का लेकिन भाईो बेनो बावासाब भीम राम बेकर देश के अंदर गलितओं बंचितओं गडिवों के आवाज थे ही देश की स्वाधिंता के भी आवाज बने थे और जोगेंदर नाथ मंडल Jinnah के बहकावे में आकर कि पाकिस्तान का समर्थन करने की गलती कर दिये थे पाकिस्तान का समर्थन की गलती का खाम्याजा क्या रहा देश का ग्रुभा के पूर विभाजन हुआ बावसाद डोक्टर भी प्रॉम पेट कर भारत के कानून मंत्री बनते है और जोगेंदरनात मंडल पाकिस्तान के कानून मंत्री बनते हैं लेकिन बावा साथ भीमरा अम्बेटकर भारत के समिधान के सिल्भी भी बनते हैं और आजाद भारत बावा साथ भीमरा अम्बेटकर को भारत रत्न से सम्मानित भी करता है और बावा साथ भीमरा अम्बेट कर से जड़ेवे पांच अस्तानों को पंच तीर्ट के रुपने मोदी जी ने विक्सित करके देश और दुनिया के बंचिता को एक उन्या संदेश भी दिया है लेकिन जोगिन्दमाद मंदल के साथ क्या हुआ 1947 में देश के विभाजन का समर्तन करने वाले जोगिन्दमाद मंदल पाकिस्तान के अंदर गनितों के साथ, हिंदों के साथ, बब्बों के साथ, सिक्तों के साथ, जैनियों के साथ, वहां के अर्प संच्छपों के साथ होने वाले अत्याचार और स्वयंग के साथ होने वाले भेगभाव से इतने बितीत हुए 1950 में वे इस्तिपा देकर कि वापस भारत आ गया भारत के अंदर सरनार्थी का जीवन उन्हें ने बितीत किया कॉर्टत्ता में ही एक सरनार्थी के रूप में गुम्नाम मौत उनको जीने के लिए मजबूर होना पड़ाता और 1964 में उनकी मिर्टु हो गई जो गिंदर्नाथ मंडल का नाम कोई नहीं जानता याद रखना देश के खिराब जो लोग गद्दारी कर रहे हैं वे एक पाप कर रहे हैं और उस पाप का खाम्याजार उनके सामने के लिए गुम्नाम जीवन के रूप नहीं होगा लेकिन जलोग आस देश के इंदर एक भारत स्रेश्ट भारत के सम्याम के साथ जुड़ करके भारत को समर्थिसाली बनाने भारत को सक्षिसाली बनाने भारत के प्रत नाविक। प्रतेष सुरक्सा के साथ साथ हर प्रकार की संवर्दी के और रग्रसार करने के लिए जो अभ्यान वर्दलान में मोढ़ी जिकcor pelos में देश के अंदर प्ररारम हुआ है इस अभ्यान के साथ हम सब को जुड़ने के औ सकता है क्योंकि ये नकेवल हमारा अधिकार है बलकि ये हमारा संवेदानी गाहित को भी है और अपने उस संवेदानी गाहित के तहद हम सब इस अभ्यान के साथ जुड़ें यही आप से फील करने के लिए कि हम घर घर जाकर कि जिस अभ्यान का हिस्सा बने लोगों को बताएं कि जब किसी ही है तो नागृता देने का लेने का ने कानून है नागृता कानून का नर्सी से कोई समंध नहीं है नर्सी एसम के अंदर लागू हो रही और सुप्रिम कोड क्यादिस से लागू हो रही है लेकिन कैसे गुम्रहा करके नावस्यक माहोड को खराब करने के जो कुछ सी चेश्टाई हो रही है हम सब उससे अवगतों प्रतेयक नागरिक को इसके बारे में अवगत कराएं और विकास और सम्रिदी की इस मुख्य धारा के साथ चुड़ करके एक भारत फ्रेश्ट भारत के निर्माण में हम सब अपना योगदान दे सके यही आप सब से पील करते वे मैं एक बार पुना आप सब को मकर संकान्ति की भारतिक पधाई देता हो और नग्रिक्ता कानूं के समर्तन में इतनी भारी संख्या में आने के लिए आपका विनंदन करते वे बाणी को ब्राप देता हो धन्यवाद चुड़ेश्ट अबे एक अज़क्रम में अपने लोग फिरिये देता उत्तर परदेश के मानिय मुखमंत्री श्री हादिप्ता जोगी जी अपने चुड़ेश्ट